कि नमस्ते आज मेरे साथ डॉक्टर राम पुनियानी एक हम लोग एक फुस्तक पे चर्चा करेंगे लेकिन आगे बढ़ने सब्सक्राइब को मैं हर्दम सुझता था ये डॉक्टर रिसर्च वाली डॉक्टर टेप एजडी वाली है ये सुखेद अनुपफ था कि डॉक्टर स सही में डॉक्टर है मरीज का इलाज भी करते हैं लेकिन हम लोगे दिमाग का इलाज आदा करते हैं लोग साब की बहुत से एक पुस्तक जो बहुत ही नतलब है छोटी इन्ट की वह कुल 127 प्रिश्ट की है हर प्रिश्ट अपने में पर्याप्त है और वह है इंसा जिसमें लगता है कि नहीं यह ऐसे था उसको रॉक्साब ने बहुत ही सरल शब्दों में और हिस्टॉरिकल एविडेंस के साथ एड्रेस किया है मैं यह मान रहा हूं कि जिसके जितने सब्जेक्ट्स हैं उसको 11 चैप्टर्स में बाटा गया है लेकिन मेरे ख्याब में हर व है तो अगर कोई भी जिसको पुलिटिकल हिस्ट्री या इसके वादे में थुड़ा भी उसको लगता है कि पतावरा चाहिए उसके लिए मस्ट रीड है तो रॉक्साब मैं इसलिए आप से चैप्टर वाइस चल रहा हूं कि पूरा तो नहीं सम्भव है लेकिन कुछ-कुछ पहला चैप्टर आपका है साब्रदाइक हिंसा और उसमें जो एक मैंने उसमें कई टॉप टॉपिश साथ ने लिए हैं लेकिन मैं एक है कि गोधरा हिंसा मुस्लमानों की सुनयोजत योजना का नतीज़ा था यह मिठक है जिसको माना जाता कि नहीं ऐसी तक इस पर जड़ा जो आपने एक थोड़ा समझा दीजे हमारे दर्श को जी देखिए गोधरा के बारे में जो घटना हुई साबर मती के एस सिक्स कोच में हुई और उसके आधे घंटे के अंदर ही मुख्यमंत्री जी वहां पहुँच गए और उन्होंने कहा यह आतंकवादियों की साजिश ह पाकिस्तान का ISI और दुनिया के आतंकवादियों से मिले हुए हैं अब पहला सवाल तो यह उठता है कि आधे घंटे के अंदर जाच कैसे हो गई दूसरा उन्होंने कहा कि इन लोगों ने बाहर से मिलकर पेट्रोल या केरोसीन खिड़की से डाला तो एमदाबाद की फॉर तो यह दो बातें इसमें सफष्ट हो गई और तीसरा उन्होंने जिन पर आरोप लगाए उसमें हाजी उमर्जी सबसे मुख अभ्यूक्त थे और पूरा मुकदमा चलने के बाद उनके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला और उनको छोड़ दिया गया तो यह अब बैनर ज कमिशन ने कहा जो बाद में लालू प्रसाद याज़ा जब रेलवे मंत्री बने तो बैनर जी कमिशन ने कहा कि यह एक एक सिडेंट था कुछ दूसरे लोगों का मानना है कि यह कोई और कारण होगा तो उसको पर जो प्रचार तंत्र है प्रचार तंत्र के माध्यम से तुर जांच करेंगे एक्चुली ऐसी घटने की इन्वेस्टिगेशन होना बहुत ज़रूरी रहते हैं और उसमें रेलवे मंत्राले ने वो किया नहीं बाद में लालू प्रसाद यादव ने आके मेनरजी कमिशन में पर तब तक तो बहुत लेट हुग अचा और आधे गंटे ए कि अगर मान लो कुछ लोगों ने कुछ मुसलमानों ने उसमें आग लगाई तो उनको सजा मिलनी चाहिए सजा की प्रक्रिया तो खुली है पर इन्होंने क्या किया वो बॉडिस को जो थी बॉडिस को ये विश्व हिंदू परिशद के हवाले कर दिया और विश्व अबाद बंद का एलान कर दिया तो ये सब चीजों से ऐसा लगता है कि जिस प्रकार का प्रचार किया जाता है और दूसरी बात आनन जी आपको मैं ये भी बता दूँ कि ज्यादा तर दंगे जब करवाये जाते हैं एक बात तो ये निश्चित हो गई है कि दंगे अपने आ कि पहला पत्थर कौन फेकता है ये उनकी किताब है कॉंबेटिंग कमिनल कॉंफिलिक्ट नाम की उनका जो डॉक्टरल का काम है तो उसमें बताते हैं कि कई बार अल्पसंख्या को घेरा जाता है इस परिस्टिति में लाया जाता है कि उनके उनके पास पत्थर फेकने कि आगे एक घटना हो सके तो उसमें उसको एक समराइज करके इसमें तीन चार एविडेंस बताएं और सबसे मुख्य उसमें जो है फॉरेंसिक साइंस लिबार्टरी एमदाबाद की रिपोर्ट ये दूसरा अध्याय है अल्प्षण्यों को के संबत में गलत रहाँ कि ये इत आपने एक का है कि हिंदू और मुस्लिम राजाओं की लड़ाईयों का बूल कारान था धर्ग और इस मिधधक को आपने तुड़ा इस पर थोड़ा सा एक बता देते हैं देखिए ये जो राजाओं की लड़ाईयों के बारे में वैसे तो राजा को धर्म के चश्मे से दुर्शा जफर हैं एक तरफ मंगल पंडे हैं एक तरफ जासी किरानी हैं एक तरफ नाना साब टोपे हैं ये ने हिंदू मुसल्मान मिलके लड़ते थे और वहां उन्होंने अंग्रेजों ने देखा कि भारत में अगर फूड डालना है तो ये हिंदू मुसल्मान के आदा पर सरकार आई उन्होंने किताब में बदल दिया कि हल्दी गाटी में जो लड़ाई हुई थी उसमें अकबर हार गए राना प्रताप जीत गए अब ये क्यों किया उन्होंने ये पता नहीं पर दूसी बात ये है कि इस लड़ाई को ज्यादा तर हिंदू मुसल्मान की लड सिनापती थे तीन हजार की फॉज थी दो बड़े सेनापती थे एक सिनापती राम सिंग दूसरे हकीम खान सूर जो पठान सैनिक उनके राना प्रताप के साथ तो ये हिंदू मुसल्मान की लड़ाई का तो सवाल है नहीं उड़ता था ये सवाल था ओढ़े का यानि राना मुसल्मान का एकल बिल्कुल भी नहीं था ये मैं बताना चाहता हूं जो जो मैं फिर आ रहा हूं अध्यार्ण चाहले भारत में इसलाम भारत की में वह पैसिधिया आ जा रहा हूं और निवेशिक आल में आपने पॉइंट किया है रेज और जो बहुत जगह कहा जाता है मित्स है काफी गांधी ने मुस्लमानों का तुष्टी करन किया यह बार रोज बना कि उसमें आप देखते होंगे इसमें जो आप एक बाद थोड़ी थोड़ा अंदुष्टी करन किया मुक्के रूप से यह नाफ़त अंदोलन में उनका साथ दिया उनके पीछे बहुत सारी कारण होंगे और मुक्खे कारण यह था कि मुसलमान जो अभी तक का 1920 में उन्होंने भाग लिया पर ज्यादा पैमाने पर यह हिंदू-मुस्लिम एकता की शुरुवात हो सकी इसलिए गांधी ने वो किया और दहां तक तुष्टी कारण का सवाल है हैं गांधी एक निश्पक्ष रूप से दोनों तबकों को साथ में लेकर चलते थे और यह भी याद रखिये कि जो मुसलमानों के बड़े तबके के लीडर थे मुसलिम लीग वाले यहने बाद में चलकर जिन्ना हो गये सुरावर खान और अल्ला बक्ष बगएरे यह तो गांधी की नीतियों पर चलते थे तो सवाल यह हिंदु मुसलमान का था ही नहीं क्योंकि गांधी ने हर्स में कहा कि धर्म और राष्ट्रियता को नहीं जोड़ना चाहिए आपका धर्म आप पालन कीजिए मेरा धर्म मैं पालन करू हिंदु तो हैं पर उन्होंने ये भी कहा कि मुसलमान बियां उतनी संख्या में बड़ी संख्या में हैं वो भी आजादी तो उसी को यह तुष्टी करण कहते हैं क्योंकि 888 की मैं आपको बात बता दूं 885 में कॉंग्रेस बनी कॉंग्रेस के बनने के बाद जो हिंदू रा पर और हिंदु राश्टावादी चाहते थे कि भारती राश्टी कॉंग्रेस में राश्टी अंदोलन में मुसलमान न रहें मुसलमानों के जोडने को यह उसका तुष्टी करण कहते हैं और किसी भी स्टेज पे गान्धी ने किसी धरम के लोगों का पक्ष ने लिया वो न पाकिस्तान को दे दो अभी खाजाने में से दे दो अपने खाजाने से देने की बात नहीं की इन्होंने का भई अमारी जो रिजर्ब बैंक में संपत्ती है अब दो देश बन रहे हैं तो जो पाकिस्तान के हिस्से का है वो आप पाकिस्तान में देना चाहिए और उसमें कोई अपना पैसा नहीं था, ये संयुक्त पैसा था, तो लोग रोग क्यों रहे थे, उस समय काश्मीर का विवाद चालू हो गया, काश्मीर का विवाद अलग था, काश्मीर का इस से कोई संबन नहीं था, क्योंकि उस समय जब पाकिस्तान की फौज पहली बार पाकिस्तान गई, क 55 करोर मत दो गांदी ने का ये तो नैतिकता के खिलाफ है आज हम अपने वादे के खिलाफ जाएंगे तो कल चल कर दुनिया के लोग भारत को किस द्रश्टी से देखेंगे एक और दूसरा क्या ये हमारी नैतिकता हमको परमिट करती है कि हम दूसरे का पैसा किसी और शर्त पे के कारण रोक दे तो उन्होंने आगरा किया था इसके अलावा इसको उन्होंने कंडिशन नहीं रखी कई लोग कहते हैं कि उन्होंने शर्त रखी कि 55 करोड देना ही चाहिए उन्होंने अपनी राए दी थी क्योंकि वो तो सरकार में थे नहीं सरकार से हमेशा बाहर रहे उन आत्मा गांदी ने यह नहीं किया वो नहीं किया इन्होंने खुद क्या किया उसका कोई लेक नहीं है तो सवाल यह है कि गांदी एक बहुत इतिक व्यक्ति थे इंसा को मानते थे तो इसलिए उन्होंने सब community को साथ में लिया और साथ में लेने को यह तुष्टी करन कहते हैं जी मैं अध्याय सेविन जो है भार्ती राष्टवाद है उसमें बहुत है उसमें आरे से के बहुत है मैं उसको स्किप कर रहा हूं मैं कश्मीर मसला अध्याय आठ टेक्टर एक और उस पर एक है पंडितों क यह तो बड़ा बहुत गरम गरम टापिक रहा है तो उसमें यह मुख़ बात यह है कि कश्मीरियत जिसको हम कहते हैं वो हिंदू-मुसल्मान का मामला नहीं है यह मिली-जुली सब्विता का मामला है कश्मीरियत में तीन चीजों का यह है संगम है एक तो बुद्धर्म की प कश्मीरियत बनती है अब जो कश्मीर का सवाल हुआ कि जब हमने अपनी फौज भेजी आर्टिकल 370 आर्टिकल 35A ये लगाया ट्रीटी अफ एक्सेशन भी और उसके बाद क्या हुआ कि यहां जब सामप्रदाइकता का प्रभाव बढ़ने लग गया तो उस सामप्रदाइकता कि प्रभाव के कारण एक तरफ तो महात्मा गांधी के अत्या हुई शामप्रसाद मुखर जी जो उस समय भारती जन्ता पार्टी का पूराना होता उन्होंने कहा कि कश्मीर को पूरा मिला लो अब ट्रीटी आफ एक्सेशन क्यों की गई थी कि वही हम कश्मीर को अभी करने का नहीं होना चाहिए तो अब हुआ क्या उन्निस सो नब्य के अश्सी के दशक में जो अलकाइदा टाइप एलिमेंट्स हैं अब जब ऑटोनॉमी के क्लॉजेस उनके स्वायत्ता की चीजों को समाप्त किया जाने लग गया तब कश्मीर में असंतोश बढ़ा और शु कि पाकिस्तान ने इसका फायदा उठाया और कई लोगों को ट्रेन किया और फिर बाद में अलकाइदा के जो लोग थे उसमें से कई लोग कश्मीर आये और उन्होंने इसको हिंदू-मुसल्मान का रूप दिया और उनकी आने के बाद ये जैसे कश्मीरी पंडितों की के अंदर जो प्रो इंडिया लोग थे आतंक वादियों उनको भी मारा और फिर ये जो हुआ कश्मीरी पंडितों पे चार-पांच हुए तीन-चार कश्मीरी मुसल्मानों पे हुए तो वहां से कश्मीरी पंडित निश्चित रूप से विचलित हो गए और उनको अभी जर जाए दूसरी जगह चले जाए तो कश्मीर के पंडितों के पलायन के पीछे वो जो कश्मीर में आतंक वाद बढ़ा जो शुरू में स्वायत्ता को दबाने के लिए था बाद में पाकिस्तानी ट्रेंड एलिमेंट्स को था उनको कश्मीर के मुसल्मानों से मिक्स नहीं करन चाहिए यहां मैं तीन फोर्स देखता हूं एक कश्मीर के मुसल्मान जो पंडितों के साथ हैं दूसरा कश्मीरी पंडित जिन पर ज्यादा अत्याचार हो रहे हैं और तीसरा वो आतंक वादी जो पाकिस्तान और अल-काइदा से ट्रेंड हैं तो यह लोग आज क्या करते ह हैं कि सब मुसल्मान पंडितों के खिलाफ थे और यह कश्मीर फाइल फिल्स भी बताती है एक्शली मैं एक ही घटना है इसमें आपको बता दूं कि जब कश्मीरी पंडितों पर आकरमन तेज हुए तो वो क्या करते थे मस्जिदों के अंदर जाके लिस्ट लगाते थे कि यह कश्मीरी पंडित हमारे निशाने पे हैं अब मस्जिद के अंदर वो पंडितों के जो पडोसी रहते थे वो जाके अपने पडोसी पंडितों को कहते थे भई आपका नाम उसके लिस्ट में है आप सुरक्षा से नहीं चले जाईए तो यह चीजें जो हैं हिंदू-मुस और यह मेरा खुद का हो है मैं वहाँ गया मैं वहाँ जब फैमिली के साथ टूरिसम के लिए गया था मैंने पूछा नुरुदुन नुरानी की दरगा जाना है किसी को पता नहीं फिर किसी ने बोला अच्छा आपको नुंद रिशी की दरगा जाना है अरे वो तो इधर है तो यह एक सुखद जो हमारा प्यारा चीज था तो यह पंडितों का पलायान पूरी तोर से कश्मीर क्योंकि एक स्टैटेजिक जगह पे है पाकिस्तान उसको अपने कबजे में लेना चाहता था अमेरिका उसके पीछे खड़ा था उधर से अलकायदा आया उधर से पाकिस् हिंदु मुस्लिम का रूप देने की कोशिश की और कश्मीरी पंडितों में कश्मीर में दिखिए आनन जी एक बहुत बड़े पत्रकार थे कश्मीर के बलराजपुरी वो एक डेलिगेशन लेके गए कश्मीरी पंडितों के पास कि आप यहीं रहिए और आपकी सुरक्षा क का इंतिजाम हम करेंगे तो जगमोहन ने उस डेलिगेशन को भंग कर दिया और जो डेलिगेशन के मेंबर थे उनको टिकिट दे के बोला कि आप पहले जम्मू जाओ बाद में मैं देख लेता हूं तो सवाल यह कश्मीरी पंडितों का पलाया है यह एक दुखत राजनीती गटना है आज भी हम उसका परिणाम भुगत रहे हैं पर उसका जो सही निदान है कि कश्मीर के लोगों को भारत से प्रेम ने और उनकी ऑटोनॉमी को बरकरार रखते हुए भारत में मिलाना उस पर ध्यान नहीं जिया जा रहा और आप देखिए आर्टिकल 378 आया इससे सम नोट बंदी के समय कहा गया नोट बंदी हो जाएगी समझ्य हो जाएगी उससे हुई तो यह सवाल है कि बीमारी कहीं है और इलाज कहीं और किया जा रहा है इसलिए है कि यह बहुत रोज यह रोज बोला जाता है कि सभी मुसलिमान आतकवादी नहीं है लेकिन सभी आतकवादी मुसलिमान यह बहुत कॉमन फ्रेज है जो बहुत बहुत लूजली यूज किया लगता है इस पर क्योंकि इस पर आपके कराई समझना चाहेंगा देखिए यह जो यह जो पूरा पॉपुलर किया गया बनाया गया नाइन इलेवन टूथाउजन वन 11 सितंबर 2001 के बाद अमेरिकन मीडिया ने इसलाम क बाद जो होता है अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए निहत्थे लोगों पर आक्रमाण यह प्रक्रिया पहले भी थी अगर आप देखिए तो रश्या में नेरोड निक्स थे इसराइल पैलेस्टाइन में भी थे श्री लंका में LTT थे अब बताई यह LTT वालों का धर्म क इंद्रिया गांधी के हत्या करने वाला सिख बोडिगाड राजीव गांधी के हत्या करने वाली धानू नाम की लड़गी और 1958 में श्री लंका के प्रधान मंत्री SW बंदार नायकी की हत्या एक बुद्ध भिक्कु ने की थी और 2006-2012 में नौर्वे में एंडर्स बर्लिंग ब्रेविक ने 86 नौजवानों को अपनी मशीन गन से उड़ा दिया वो RSSS के विचारों से प्रभावित है तो ठीक है तो ये दूसरी बात है कि आतंकवाद एक राजनितिक प्रक्रिया है और इसको धर्म से जो जो जोड़ा है वो अमेरिकन प्रोपोगेंडा ने 9-11 के इस्लामिक टेररिजम शब्द ये पहली बार आया अनंद जी इस बार को अबज़र ख्याल करेंगे पहले किसी धर्म को आतंकवाद से नहीं जोड़ा गया था इसको क्यों जोड़ा गया ये वैश्विक जो प्रभाव है अमेरिकन मीडिया का उसके कारण मुसल्मानों को इसलाम को आतंकवाद से जोड़ा गया और वो इतने कैंसर के रूप में वो विचार फैले हैं कि उसका मुकाबला करना बहुत मुश्किल है मतलब कोशिश हमने इस पे भी कई सारे वीडियो और भी है मेरे कश्मीर पे भी है अगर आपको कोई मिले तो आप डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक डाल सकते हैं आतंकवाद पे भी है कि आतंकवाद के क्या क्या कारण होते हैं बड़ी विस्तार में मैंने उसको डील करने के कोशिश की है कि मैं डॉक्टर आंपन्यानी की साइट पे भी जाए तो वह बिल्कुल खा जाना है लेकिन इस पुस्तक बहुत प्रक्री से हैं लेकिन मैं इसलिए आग्रा कर रहा हूं आप लोगों से जो जो इंसानियत को समझना चाहते हैं जो धर्म को समझना चाहते हैं उनके लिए बहुत की किताबों के रुशूंसे बताते हैं कि अब इस किताब और क्या कुछत बहुत बहुत धन्यवाद रॉक्साब करने के लिए हम आगे भी आपको थुरा तक्रीफ देते रहेंगे इस तरह की कुछ-कुछ बाथे समझने के लिए आप से थैंकियो थैंक्यू मुझे आवोट कस्यों यूब